Hello friends and welcome back to your own channel Mahi The Techie. तो आज हम कंपैरिजन करने वाले हैं T Rex Pro का T Rex 2 के साथ में। जी हाँ, तो दोनों ही जो है टी रेक्स के अपग्रेडेड वर्जन है। T Rex Pro जो है लास्ट ईयर लॉन्च हुआ था और T Rex 2 जो है अभी रिसेंटली में ही लॉन्च हुआ है। तो देखेंगे दोनों में क्या डिफरेंस है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि सेम ही फीचर्स के साथ ज़्यादा पैसे चार्ज किए जा रहे हों। तो इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल में बता दिया जाएगा कि क्या डिफरेंस है दोनों ही स्मार्ट वॉचेस के बीच में। कोशिश करिए अपनी तरफ से कि काफ़ी इन डेप्थ में जाके छोटे छोटे फीचर्स को भी मैं निकाल के ला सकूँ बाहर, ताकि आप सबको पता चल जाए कि T Rex 2 ज़्यादा अच्छी है या T Rex Pro ज़्यादा अच्छी है। तो ज़्यादा देर न करते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। So let's start with the video. और आप यहाँ देख सकते हैं दोनों वॉचेस को T Rex Pro में आपको 1.30 इंचेस की एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलती है और T Rex 2 के अंदर आपको 1.39 इंचेस का। साइड में देखिए T Rex 2 में ये जो Amazfit की ब्रांडिंग हमें देखने को मिल जाती है, उसके पीछे सेंसर्स भी जो है ज़्यादा अट्रैक्टिव देखने में हमें T Rex 2 के लग रहे हैं। काफ़ी अच्छे तरीके से लगाए हुए हैं सेंसर्स को, पता ही नहीं चल रहा कि लाइट कहाँ से निकलेगी इसके अंदर। और उसके बाद अगर हम बात करते हैं साइड से तो बाकी देखिए दोनों में ही वॉचेस में आपको चार फिजिकल बटन देखने को मिल जाते हैं। और स्क्रीन साइज आप देख सकते हैं कि जो स्क्रीन है वो देखने में बड़ी T Rex 2 की हमें ज़्यादा लगती है। और उसके बाद स्ट्रैप देखिए तो स्ट्रैप मुझे ज़्यादा कंफर्टेबल T Rex Pro का लगा है, काफ़ी सॉफ्ट स्ट्रैप है पहनने में। और ऊपर से आप बकल देख सकते हैं, स्पोर्टी लुक में दे रखा है T Rex 2 में। और ये ओवरऑल वॉचेस। उसके अलावा दोनों ही वॉचेस 15 मिलिट्री ग्रेड सर्टिफाइड हैं और दोनों ही सेम टाइप के high temperature and low temperature को सपोर्ट करती हैं। ऐसा नहीं है कि कोई सी वॉच इसमें किसी चीज़ में आगे हो। वेट की बात करें, देखिए दोस्तों T Rex Pro का वेट है 60 ग्राम्स और अब हम T Rex 2 का वेट देखते हैं तो T Rex 2 का वेट यहाँ पे निकल के आता है 65 ग्राम्स। रेज रिस्ट टू वेकअप का रिस्पॉन्स दोनों ही वॉचेस का काफ़ी अच्छा है और ये दोनों ही वॉचेज जो है स्मॉल रिस्ट पे अच्छी नहीं लगेंगी, मीडियम या बड़ी रिस्ट के लिए ही ज़्यादा सुटेबल हैं। अब ज़रा फीचर्स की बात करते हैं, काफ़ी फ़र्क है। देखिए ऊपर से जब नीचे स्वाइप करते हैं तो इस मेन्यू को आप T Rex 2 में कस्टमाइज भी कर सकते हैं और राइट में T Rex Pro में कस्टमाइज नहीं कर सकते। फिर ऊपर स्वाइप करते हैं तो यहाँ पे देखिए वेदर, लास्ट वर्कआउट डिटेल्स, इसमें जो है मेन्यू हमें काफ़ी हद तक सेम देखने को मिलता है, थोड़े बहुत ऑप्शन ऊपर नीचे हैं। T Rex 2 में हालांकि ज़्यादा चीज़ें डाल दी गई हैं। और फिर जब लेफ्ट को स्वाइप करते हैं तो देखिए P A I, heart rate, S P O two, workout, workout record, तो यहाँ पे हमें काफ़ी सारे ऑप्शन सेम मिलते हैं कि वन टैप मेजरिंग वाला एक्स्ट्रा हमें ऑप्शन देखने को मिल जाता है। उसके अलावा कंपास वगैरह, वेदर, म्यूजिक प्लेयर सब कुछ सेम है। कैमरा कंट्रोल भी इसमें हमें देखने को मिल जाता है T Rex 2 के अंदर। उसके अलावा थर्ड पार्टी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं तो कैलकुलेटर भी देखने को मिल जाता है। सेटिंग्स में जाते हैं तो सेटिंग्स में भी ऑलमोस्ट सारे ऑप्शन जो आपको सेम देखने को मिलते हैं, लेकिन जब पर्टिकुलर ऑप्शन के अंदर जाएंगे तो आपको ज़्यादा फीचर्स देखने को मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि अगर हम अभी वर्कआउट के अंदर जाते हैं तो देखिए वर्कआउट के अंदर जो है आपका वर्कआउट डिटेक्शन, जीपीएस सेटिंग, किसी में मतलब ऑप्शंस बाहर दे रखे हैं तो किसी में अंदर की तरफ है। थोड़ा बहुत मेन्यू को जो है चेंज किया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि T Rex 2 के अंदर ज़्यादा ऑप्शन हमें देखने को मिल रहे हैं as compare to T Rex Pro के अंदर। अब जैसे डिस्प्ले के अंदर ही बात करें तो डिस्प्ले में ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सारे के सारे ऑप्शन हमें सेम देखने को मिलते हैं। थीम स्टाइल इसमें एक्स्ट्रा हमें देखने को मिल जाता है T Rex 2 के अंदर। और स्क्रीन ऑन ड्यूरेशन जो है दोनों वॉचेस का सेम है, 30 सेकेंड्स।
T Rex 2 में आपको 1000 निट्स की ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है, जो कि T Rex Pro से ज़्यादा है। प्रो में कितने लेवल की ब्राइटनेस है ये कहीं भी स्पेसिफाई नहीं किया गया है। और मैंने T Rex Pro के एक दूसरे कलर वेरिएंट पर जो एक बार मड टेस्ट किया था तो मैं आपको उसका वीडियो दिखाया था। करंट वाला मुझे बेचना था किसी को, तो मैं इसलिए उसमें कुछ ये एक्सपेरिमेंट कर नहीं पाया। तो देखिए पूरा अच्छे तरीके से इसको मड में कवर कर दिया था मैंने, और उसके बाद जब हम इसको धोते हैं पानी से, और धोने के बाद जो है स्मार्ट वॉच बिल्कुल वैसी की वैसी बिल्कुल नई की नई बन जाती है। तो ड्यूरेबिलिटी इसकी भी काफ़ी अच्छी है। सेम चीज़ हमने जो है T Rex 2 के साथ भी करी है और उसको भी पूरा अच्छे से कीचड़ में मिट्टी में लगा दिया ताकि स्क्रैच वगैरह जो है देखें हम ग्लास पे पड़ते हैं या नहीं पड़ते हैं। और उसके बाद जो है हमने इसको फिर से इसको भी वॉश करके देखा, और वॉश करने के बाद जो है वॉच बिल्कुल इस पर कोई बिल्कुल स्क्रैच नहीं पड़े और ये बिल्कुल फिर से नई की नई चमक गई है। प्लस ये वॉच जो है टेन ए टी एम है और T Rex Pro भी जो है वो टेन ए टी एम है, तो 100 मीटर तक गहरे पानी में भी इन दोनों को लेके जा सकते हैं। अब आप ये वर्कआउट के जो कस्टमाइजेशन के ऑप्शन जो है देख सकते हैं, जो हमें T Rex 2 में ज़्यादा देखने को मिलते हैं। आप इसमें जीपीएस भी सेट कर सकते हैं, भाई आपको पावर वाला चाहिए, बैलेंस वाला चाहिए, एक्यूरेसी वाला चाहिए, दोनों वॉचेस के अंदर ये फीचर है। उसके अलावा T Rex 2 में खास बात यह कि आप इसमें पांचों सैटेलाइट का एक साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, जबकि T Rex Pro में आपको चुनना पड़ता है कि भैया आपको कौन से कॉम्बिनेशन जो है चलाना है सैटेलाइट का। तो ये चीज़ में T Rex 2 इससे थोड़ा सा आगे निकल जाती है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं देखिए स्पोर्ट्स मोड की, तो ऑटो वर्कआउट डिटेक्शन यहाँ देखने को मिलता है 8 स्पोर्ट्स मोड का T Rex Pro में, और T Rex 2 के अंदर भी हमको ऑटो वर्कआउट डिटेक्शन जो है वो 8 स्पोर्ट्स मोड का देखने को मिलता है। साथ में 15 स्ट्रेंथ ट्रेनिंग मूवमेंट्स को भी वो डिटेक्ट करता है। T Rex Pro में आपको 100 प्लस स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलते हैं, वहीं T Rex 2 में आपको 150 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलते हैं। और देखिए कस्टमाइजेशन के ऑप्शन भी जो हैं दोनों में काफ़ी ज़्यादा दिए गए हैं। किसी में जो है मेन्यू के बाहर ही कस्टमाइजेशन का ऑप्शन है तो किसी में मेन्यू के अंदर। तो यहाँ पे मुझे कोई ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिला, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट दोनों के जो हैं कस्टमाइजेशन के फीचर सेम ही है। और जब आप वर्कआउट को स्टार्ट करते हैं तो देखिए स्क्रीन्स भी इसमें सेम ही आ रही हैं, स्टेप काउंटर आ गया, कैलोरीज आ गया, फिर हार्ट रेट का चार्ट आ गया। उसके बाद ऊपर स्वाइप करते हैं तो T Rex 2 में आपको नेविगेशन भी देखने को मिलता है, लाइव आपका रूट आता है कि भाई आप किस रूट पे जा रहे हैं, तो एक कंपास यहाँ पे बना आ जाता है। ये ऑप्शन आप T Rex Pro में भी एक्टिवेट कर सकते हैं कंपास वाला। और उसके बाद देखिए जब आप वर्कआउट को पॉज करते हैं तो ये सारे ऑप्शन आते हैं। जो रिज्यूम लेटर का ऑप्शन हमें देखने को मिल रहा है T Rex 2 के अंदर, उससे क्या आप इसको पॉज करके जो है दिन में कभी भी वर्कआउट को शुरू कर सकते हैं और वॉच को ऑपरेट कर सकते हैं। तो ये फीचर जो काफ़ी काम का। उसके अलावा राउट बैक का ऑप्शन है, मतलब आपने अगर कहीं तक चल लिए हो, रूट आपने ले लिया है, तो ये जीपीएस आपको वापस आपके घर तक पहुंचा देगा। स्टेप काउंटर एक्यूरेसी की बात करें, देखिए मैं 450 स्टेप चला तो 435 कैप्चर की T Rex Pro ने एंड 453 कैप्चर की T Rex 2 ने। उसके अलावा देखिए बीच में एक बार वर्कआउट पॉज किया था एक सेकंड के लिए, तो T Rex 2 के अंदर डेटा नजर आ रहा है, लेकिन बाकी सारे डेटाज में दोनों में काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन है। जैसे एवरेज स्पीड, मैक्स स्पीड दोनों में अलग अलग आ रही है। उसके अलावा जो एल्टीट्यूड है वो भी अलग अलग आ रहा है। तो जबकि जीपीएस सिग्नल सेम यही, मुझे समझ नहीं आ रहा कि ऐसे इसमें डिफरेंसेस इतने क्यों देखने को मिल रहे हैं दोनों वॉचेस के बीच में। अब कौन सा एक्यूरेट है ये हमें कैसे पता चलेगा।
उसके बाद डिस्टेंस की बात करते हैं तो दोनों ने ही 0.26 किलोमीटर कैप्चर किया है। तो यहाँ पे डिस्टेंस की एक्यूरेसी दोनों में काफ़ी अच्छी देखने को मिले। फिर दोबारा से जब मैं 530 स्टेप चला तो 513 कैप्चर की T Rex Pro ने एंड 515 कैप्चर की T Rex 2 ने। और यहाँ पे देखिए दोनों ही वॉचेस ने पॉज का टाइम दिखाया कि इतनी देर आपने वर्कआउट को पॉज रखा। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है क्योंकि मेरे पास कुछ कमेंट्स आ रहे थे कि उसमें पॉज का टाइम कैप्चर नहीं होता था T Rex Pro में, लेकिन यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। और डिस्टेंस में थोड़ा पॉइंट वन किलोमीटर का फर्क आ गया इस बार दोनों ही वॉचेस के बीच में। तो एक्यूरेसी के मामले में देखिए अगर स्टेप काउंटर की बात करूँ तो दोनों अच्छे, डिस्टेंस दोनों का अच्छा है, लेकिन जो बाकी जो डिटेल्ड एनालिसिस है किसका एक्यूरेट है उस पर हम कमेंट नहीं कर सकते। अब देखिए दोनों का air pressure monitor and altitude meter का टेस्ट करके देखते हैं। तो एयर प्रेशर देखिए 976 शो कर रहा है T Rex Pro, और अब हम T Rex 2 जो है वो थोड़ा सा घूम रही है, उसको टाइम लग रहा है ढूंढने में, वो सिग्नल को जो करे, और क्योंकि मैं रूम के अंदर हूँ तो इसलिए थोड़ा टाइम भी लगता है वॉचेस को। और 232 मीटर्स का एल्टीट्यूड दिखा दिया है T Rex Pro ने, और 196 शो किया है यहाँ पे T Rex 2 ने। तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन हमें देखने को मिलता है। और अगर गूगल की बात करें तो गूगल कह रहा है यार जहाँ हम खड़े हैं वो 216 मीटर है। तो यहाँ पे दोनों वॉचेज ने 15 मीटर प्लस माइनस का एल्टीट्यूड शो किया है। और अगर आप सरफेस के हार्ट रेट मॉनिटर की बात करते हैं, देखिए मैंने इनको एक डंडे पे बांध दिया है और T Rex 2 ने फटाफट से मना कर दिया, और T Rex Pro तो हिली नहीं बिल्कुल भी, उसने शुरू ही नहीं किया। हार्ट रेट की रीडिंग जो है T Rex Pro की काफ़ी अच्छी है और इसमें कंटिन्यूस हार्ट रेट चलता रहता है जब तक आप इसको स्टॉप नहीं करेंगे। जैसे T Rex 2 में तो अपने आप को एक बार में स्टॉप हो जाता है, तो रीडिंग काफ़ी एक्यूरेट है। और T Rex Pro की बात करें, देखिए एस पी ओ टू उसने 100 दिखाया, फिर चेंज करके 95 कर दिया क्योंकि ऑक्सीमीटर में भी रीडिंग गिर गई थी। तो वैसे भी मैं आपको कहता हूँ यार चाहे कोई भी वॉच हो आप उस पर रिलाई मत करिए एस पी ओ टू की रीडिंग्स के लिए। T Rex 2 की एक्यूरेसी की बात करें, देखिए हार्ट रेट जो है ये एक ही बार मेजर करके स्टॉप हो जाता है, तो देखिए एग्जैक्ट मैच ऑक्सीमीटर से रेटिंग। और अगर हम एस पी ओ टू की बात करते हैं तो यहाँ पे भी काफ़ी एक्यूरेट है 97 और 98। इसके अलावा इसमें वन टाइप मेजरमेंट का फीचर है जिससे कि आप 45 सेकंड में अपने चार चीज़ें जैसे heart rate, S P O two, stress and breath count को जो है मॉनिटर कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ लगी मुझे, और इसको हिलाना डुलाना नहीं है, मतलब इनके सेंसर काफ़ी सेंसिटिव होते हैं, हिलाओगे तो ये मेजर नहीं करेगा। तो ये चीज़ जो है इस वॉच की काफ़ी अच्छी है T Rex 2 की। इसके अलावा इसमें रिंग टोन भी देखने को मिल जाता है, एक बीप सी आती है इसमें जिसको बजर बोलते हैं, तो आप उसकी इंटेंसिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं वर्कआउट के टाइम पे और अदर एक्टिविटीज़ के टाइम पे वो बीप होता है, कॉल आने के टाइम पे भी वो बीप होता है। तो इनकमिंग कॉल में आप देख सकते हैं कि ये है T Rex Pro और यहाँ पे जो है हमें साइलेंट करने का ऑप्शन मिल जाता है कॉल को, और साइलेंट करने के साथ जो है उसके अलावा आप इसमें प्रीसेट क्विक रिप्लाई सेंड नहीं कर सकते और उसके साथ बस आप रिजेक्ट ही कर सकते हैं। T Rex 2 के अंदर आप देखिए जब इनकमिंग कॉल आती है तो आपको प्रीसेट क्विक रिप्लाईज का भी ऑप्शन मिल जाता है। क्रॉस का बटन दबाएंगे तो कॉल जो है म्यूट हो जाती है, और म्यूट होने के बाद जो है अगर आप दोबारा से एक बार मैं आपको टेस्ट करके दूँ, कॉल आती है तो आप प्रीसेट क्विक रिप्लाईज भी मैसेज कर सकते हैं। और इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि जब हम नोटिफिकेशन के सेक्शन में जाते हैं तो इसमें बड़े से बड़े नोटिफिकेशन आप पढ़ सकते हैं, दोनों वॉचेज में 30-40 लाइन का भी आ जाता है। T Rex 2 के अंदर जो है आप उनको रिप्लाई भी कर सकते हैं। प्रीसेट क्विक रिप्लाईज आप एस एम एस का एंड व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन का इस वॉच में कर सकते हैं। उसके साथ साथ हिंदी नोटिफिकेशन भी आप दोनों वॉचेस में पढ़ सकते हैं।
T Rex Pro के अंदर आपको 50 प्लस एंड T Rex 2 के अंदर आपको 80 प्लस के करीब वॉच फेसेस देखने को मिल जाते हैं। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वाले वॉच फेसेस T Rex 2 में ज़्यादा देखने को मिलते हैं और T Rex 2 के अंदर एडिटेबल वॉच फेसेस भी ज़्यादा हैं। उसके अलावा काफ़ी यूनिक और अच्छे वॉच फेसेस भी आपको T Rex 2 में ही देखने को मिलते हैं। कस्टम वॉच फेस का सपोर्ट दोनों वॉचेज में आपको देखने को मिल जाता है। T Rex 2 के अंदर आप थर्ड पार्टी कुछ एप्लीकेशन जो है उनको इंस्टॉल भी कर सकते हो और सुना है कि ये फ्यूचर में जो है एप्लीकेशन बढ़ने वाली है। आपको जैसे मैप्स जो है इसमें मैप्स के नोटिफिकेशन आने लग जाते हैं कि भैया आप राइट लो, आप लेफ्ट लो, जो कि मुझे इतना काम का फीचर नहीं लगा। उसके अलावा बाकी जो कैलकुलेटर है और BMI वगैरह आप डाल सकते हैं।
तो दोस्तों वीडियो तो आपने देख लिया होगा, काफ़ी ज़्यादा डिफरेंसेस यहाँ पे हमें देखने को मिल रहे हैं। अब अगर हम बात करते हैं कि T Rex 2 जो है किस चीज़ में आ गया है T Rex Pro से, तो T Rex 2 में आपको बड़ी 1.39 इंचेस की स्क्रीन मिलती है, प्रीसेट क्विक रिप्लाईज का ऑप्शन भी है कॉल रिजेक्ट करते time, and quick replies of SMS and WhatsApp notification आप इसमें कर सकते हैं। वन टैप मेजरमेंट है चार हेल्थ फीचर्स की, जीपीएस राउट बैक का भी ऑप्शन है, ड्यूअल बैंड जीपीएस इसमें देखने को मिलता है फाइव सैटेलाइट पोजीशंस के साथ में, ज़्यादा स्मूथ जैप ऑपरेटिंग सिस्टम का सपोर्ट है, one thousand nits brightness, bio tracker PPG three point zero देखने को मिलता है, कैमरा कंट्रोल है, low S P O two and high stress alert. उसके साथ साथ इसके अंदर जीपीएस के भी काफ़ी कस्टमाइजेशन के ऑप्शन है और उसके अलावा सेटिंग्स के अंदर भी इसमें काफ़ी ज़्यादा कस्टमाइजेशन के ऑप्शन है जो कि हमें T Rex Pro में देखने को नहीं मिलते हैं। तो यहाँ पे बात करूँ कि अगर आप तीन हज़ार रुपये एक्स्ट्रा भरते हैं तो अगर आपको इन सारे फीचर्स की ज़रूरत नहीं है तो आप वापस प्रो पे जा सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से T Rex 2 लेना ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है। प्लस आपने T Rex 2 का वीडियो भी देखा होगा कि जिसमें इसको कि बांध के जो है स्पेस पे छोड़ दिया गया था और इसको काफ़ी हाइट से जो है इसको गिराया गया था नीचे और लगभग माइनस सिक्सटी फाइव डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर इसने सर्वाइव किया था, 180 की स्पीड पे नीचे गिरी थी वो भी इसने सर्वाइव किया था। तो मतलब टफनेस की अगर बात करें तो ये T Rex Pro से ज़्यादा बढ़िया है। बाकी बात है आपकी रिक्वायरमेंट की, कम बजट है तो यार T Rex Pro भी ले सकते हो, बुराई इसमें भी कुछ नहीं है, लेकिन अगर इन दोनों को कंपेयर किया जाए T Rex 2 is the clear cut winner. तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया, अगर आपको जानने में ज़रूर मदद मिलेगी इन दोनों स्मार्ट वॉचेस के बारे में। मिलेंगे अगले वीडियो में नया रिव्यू नया कंपेरिजन लेके, तब तक के लिए बने रहिए मेरे चैनल पर। Bye bye.